दोस्तों, स्वागत है आपका Amplifier World चैनल में और आज आपके सामने है नया सब्जेक्ट वेव फॉर्म। वेव फॉर्म क्या है? ये वेव फॉर्म आपने सुना होगा, sine wave, square wave, triangular wave, saw tooth wave, इस टाइप के बहुत सारे अलग अलग वेव फॉर्म्स होते हैं। हमारे घरों में आने वाली पावर सप्लाई जो होती है वो साइन वेव में होती है। इन्वर्टर्स डिज़ाइन जो करते हैं उसमें भी साइन वेव की ज़रूरत होती है, लेकिन सस्ते इन्वर्टर एक्चुअली स्क्वायर वेव में काम करते हैं। लीजिए हम यहाँ पर देखते हैं जनरेटर से जो हमें एसी सप्लाई मिलती है वो साइन वेव में कैसे मिलती है हमें। तो देखिए एक मैग्नेट होता है, मैग्नेट के दो पोल होते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल, और मैग्नेट के अंदर साइड में होती है एक कॉइल। तो यहाँ पर हमने बना दिया है एक मैग्नेट, और ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, और उसके अंदर में एक कॉइल है। जब ये मैग्नेट घूमना शुरू होगा तो ये मैग्नेटिक लाइंस इस कॉइल को कट करेंगी और यहाँ पर हमें एसी सप्लाई मिलेगी। एसी सप्लाई हमें यहाँ साइन वेव में मिलेगी। तो हमारा जो न्यूट्रल तार है वो हम इस टाइप से उसको ये इसे जीरो वोल्ट मान लेते हैं, और ये जो दूसरा सेकेंड तार है यहाँ से हमें फेज़ मिलेगा। फेज़ में देखिए निगेटिव भी होता है और पॉजिटिव भी होता है। तो मान लेते हैं हमें पहले पॉजिटिव मिल रहा है, तो यानी कि न्यूट्रल से न्यूट्रल हमारा माइनस होगा और ये प्लस सप्लाई दूसरा वायर होगा। लेकिन सेम साइकिल रिवर्स डायरेक्शन में जाता है तो उससे क्या होता है कि ये निगेटिव मिलता है, यानी कि हमारा न्यूट्रल उस कंडीशन में पॉजिटिव हो जाता है और फेज़ वाला वायर उस समय रिवर्स डायरेक्शन में निगेटिव हो जाता है। देखिए अभी पॉजिटिव है और फिर उसी तुरंत उसके सेकेंड साइकिल में निगेटिव हो जाता है, यानी कि इसकी पोलरिटी चेंज होते रहती है। अब plus plus minus plus minus इस प्रकार इसकी पोलरिटी चेंज होते रहती है। तो इसको समझने के लिए मैंने एक ये बैंगल्स ली है और बैंगल्स को आप मान लीजिए ये मैग्नेट है, मैग्नेटिक रिंग है, और यहाँ पर नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, और नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में यहाँ पर ये मैग्नेटिक लाइंस हैं। तो ये मैग्नेटिक लाइंस जो है पोल के पास में बहुत स्ट्रांग होती है, इसीलिए बहुत घने यहाँ पर घनी लाइंस हैं, और बाहरी साइड में ये लाइंस कम कम होते जाती हैं, यानी कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कम कम होता जाता है। जब ये मैग्नेट घूम रहा होता है और उसके बीच में कोई आ, हमने कॉइल लगा रखी होती है, तो ये कॉइल इस मैग्नेटिक लाइंस जो है इस कॉइल से कट होती है और उस कॉइल में इलेक्ट्रिसिटी आती है। ये हमारा कॉइल्स मान लेते हैं इसको, और ये मैग्नेट रिंग है और ये उसकी मैग्नेटिक लाइंस है। अब यहाँ पर पोजीशन है कॉइल की हमारी, और ये घूमना शुरू हुआ तो जैसे ये फर्स्ट लाइन यहाँ से लाइनें कटना शुरू हुई, स्टार्टिंग में कम लाइन कट कटती हैं, तो यहाँ पर धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ते जाता है आगे की ओर। ये यहाँ ये नीचे की लाइन हमारी टाइम है, ये टाइम को हम कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर जीरो सेकेंड ये मान लेते हैं, यहाँ पर zero point five second, one second, यहाँ पर वन पॉइंट फाइव सेकेंड और ये टू सेकेंड, ये टाइम है हमारा। तो जैसे जैसे ये मैग्नेट घूम रहा है तो घूमने के लिए जो टाइम लग रहा है तो उस टाइम के अक्रॉस ये धीरे धीरे साइन वेव ये मतलब हमारा इलेक्ट्रिसिटी इसमें डेवलप हो रही है और ये वोल्टेज, ये वोल्टेज का ग्राफ है। तो जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ रहा है तो ये अप, अप साइड जा रहा है। तो जैसे यहाँ पर पहुँचता है साउथ पोल में, यहाँ मैक्सिमम लाइन जहाँ कट होती है वहाँ पर जैसे ये मैग्नेटिक फील्ड पहुँचता है तो सबसे ज़्यादा वोल्टेज बनता है। लेकिन जैसे ही आगे, आगे की ओर घूमता है रोटर तो यहाँ पर क्या होता है कि कम लाइनें फिर कटना शुरू हो जाती है। तो लाइनें कम होती है तो फिर ये वोल्टेज भी गिरना शुरू हो जाता है और ये धीरे धीरे आके इस पोजीशन में जैसे ही मैग्नेटिक हमारा मैग्नेटिक रोटर जो है यहाँ पे आता है जहाँ कोई लाइन नहीं कट होती है, तो यहाँ वोल्टेज जो हो जाता है जीरो हो जाता है। जीरो से स्टार्ट हुआ और फिर सबसे ज़्यादा लाइन कटी और यहाँ सबसे ज़्यादा लाइन जब कटती है मैग्नेटिक लाइन तो सबसे ज़्यादा वोल्टेज बनता है ऐसा पीक, और फिर वहाँ पर जैसी लाइनें कम हो जाती हैं तो यहाँ पर बिल्कुल जीरो वोल्ट हो जाता है। लेकिन ये रोटर हमारा लगातार घूम रहा है तो पहले साउथ पोल हमारा गया यहाँ से, उसके बाद हमारा नॉर्थ पोल आ जाता है इस कॉइल के अक्रॉस में। तो यहाँ पर देखिए फिर कम लाइनें कटना शुरू हुई तो धीरे धीरे वोल्टेज अब निगेटिव साइड जा रहा है क्योंकि अब पोलरिटी चेंज हो गई, मैग्नेटिक का दूसरा हिस्सा आ गया, पहले साउथ के हिस्से से पॉजिटिव साइड में गया, अब नॉर्थ के हिस्से से निगेटिव साइड में जा रहा है। तो वैसे ही ये घूमते घूमते जब यहाँ मैक्सिमम लाइनें जब कटेंगी तो ये जो है वोल्टेज निगेटिव साइड में पीक में चला जाएगा, यानी सबसे मैक्सिमम वोल्टेज यहाँ पर बनेगा क्योंकि सबसे ज़्यादा लाइनें यहाँ कट रही है घूमते समय, तो कॉइल में सबसे ज़्यादा वोल्टेज इसी समय बनेगा, इसीलिए ये जो ग्राफ है यहाँ पर सबसे ज़्यादा वोल्टेज बन रहा है। लेकिन आगे क्या होता है कि लाइनें कम होना शुरू हो जाती हैं और कम होते होते ये कम होने की वजह से ये फिर से वोल्टेज जीरो की ओर जाने लगता है और इस पोजीशन में पहुँचते ही जहाँ पर हमारा कोई लाइन नहीं कटती ये वोल्टेज बिल्कुल वहाँ पर जीरो हो जाता है। तो इस तरीके से हमारा एक साइकिल पूरा होता है, यानी कि एक चक्र, एक राउंड पूरा कंप्लीट होने पे हमें ऐसा साइन वेव मिलता है। तो आपको ये थोड़ा समझ में आया होगा कि साइन वेव किस टाइप से बनता है। अब फिर से आगे अगर ये रोटर और लगातार घूमता रहेगा तो फिर से सेम वही साउथ पोल आएगा और धीरे धीरे लाइन कट के मैक्सिमम लाइन कटेंगी तो ये फिर आगे बढ़ जाएगा और आगे फिर ऐसे ही नीचे आएगा क्योंकि यहाँ कोई लाइन नहीं कट रही है, और फिर नीचे आने के बाद में जीरो पे आएगा और फिर सेम नॉर्थ पोल आने के बाद में यहाँ मैक्सिमम लाइन कटने से फिर वो निगेटिव साइड में ऐसे चला जाएगा। तो ये जो साइन वेव का ये ऐसा ये चक्र चलता रहेगा।
इस मैग्नेटिक व्हील के हाफ राउंड में हमें हाफ साइकिल और सेकेंड हाफ राउंड में दूसरा हाफ साइकिल मिलता है, यानी कि दो हाफ साइकिल जोड़ने के बाद हमें एक कंप्लीट साइकिल मिलता है, यानी कि एक राउंड के लिए एक ऐसा कंप्लीट साइकिल हमें ये साइन वेव का मिलता है। एक सेकंड के टाइम में हमें जितने साइकिल मिलेंगे उतनी ही हमारे जनरेटर से यानी हमारी उस पावर सप्लाई की फ्रीक्वेंसी होगी। तो यहाँ पर मैं मान लेता हूँ एक सेकंड में एक राउंड हो रहा है तो हमारी फ्रीक्वेंसी होगी एक हर्ट्स। लेकिन हमारे घरों में आने वाली पावर सप्लाई की फ्रीक्वेंसी होती है पचास हर्ट्स, यानी कि एक सेकंड में जनरेटर जो है उसके व्हील के पचास चक्कर लग रहे होते हैं। तो आप अगर एक मिनट में उसका आरपीएम निकालेंगे तो एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, साठ गुना आप पचास करेंगे तो आपको मिल जाएगा जनरेटर का आरपीएम। तो साठ गुना पचास मैं यहाँ कर देता हूँ तो ये हो जाता है तीन हज़ार आरपीएम। लेकिन आप पोल की संख्या अगर बढ़ा दें, मैग्नेटिक पोल की संख्या अगर हम डबल कर देते हैं, चार पोल कर देते हैं, तो हमें 1500 आरपीएम पे ही 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि एम्पलीफायर से जो आउटपुट हमें मिलता है वो भी साइन वेव में ही मिलता है, लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेके 20 किलो हर्ट्ज के बीच में कम ज़्यादा होती रहती है। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर मैं किसी एम्पलीफायर को 50 हर्ट्ज़ का साइन वेव इनपुट दे दूं और उसके आउटपुट पर एक ट्रांसफार्मर लगा के उससे वोल्टेज बढ़ाकर मैं as a sine wave inverter के तरीके से एम्पलीफायर को मैं यूज़ कर सकता हूं। यहाँ पर है स्क्वायर वेव का ग्राफ हम कैसे बनाते हैं उसके बारे में जानकारी है। तो देखिए यहाँ पर ये जो ऊपर का ये वोल्टेज वाली लाइन है, ये जीरो वोल्ट, ये जीरो वोल्ट की लाइन है, ये वन वोल्ट, टू वोल्ट, ये माइनस वन वोल्ट, ये माइनस टू वोल्ट। अब ये टाइम है, एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन सेकेंड, चार, पाँच। अब यहाँ पर स्क्वायर वेव कैसे बनती है वो हम देखते हैं। देखिए यहाँ एग्जाम्पल के लिए मैंने दो बैटरियाँ ली हैं, ये 1.5 वोल्ट का, ये 1.5 वोल्ट का है, और ये दोनों को सीरीज में जोड़ दिया है। ये इधर साइड से प्लस है, ये इधर साइड से माइनस है, और ये जो है हमारा, इसको हमने जीरो वोल्ट मान लिया है। अभी यहाँ से और यहाँ मीटर लगाएंगे तो हमें 1.5 वोल्ट प्लस में मिलेगा, यहाँ से हम यहाँ मीटर लगाएंगे तो माइनस वन पॉइंट फाइव वोल्ट हमें मिलेगा। तो ये जो प्लस और माइनस है हमने एक डाल दिया है टू वे स्विच में, और ये टू वे स्विच के सेंटर से हमने एक आउटपुट लिया है, और ये सेंटर के साथ में, ये सेंटर वाली तार के साथ, ग्रीन तार के साथ, और इसके बीच में हमने एक मल्टीमीटर लगा देंगे। ये ग्रीन तार को हम निगेटिव वाले प्रॉड में जोड़ देते हैं और ये येलो वायर को पॉजिटिव वाले प्रॉड में जोड़ देते हैं। तो हमें यहाँ पर वोल्टेज मिल रहा है ये माइनस वन पॉइंट सिक्स, और इस साइड स्विच करता हूँ मैं तो वन पॉइंट फाइव ऐसे वोल्टेज मिल रहा है, यानी कि सेल का ही वोल्टेज मिल रहा है। एक बार इस सेल का मिलेगा, एक बार इस सेल का मिलेगा। ये स्विच के सिलेक्शन के ऊपर है, ये माइनस साइड में मिल रहा है और ये प्लस साइड में मिल रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। मान लेते हैं मैं यहाँ पर, यहाँ से शुरू करता हूँ मैं। ये स्विच अभी हमारी बीच की पोजीशन में रख देते हैं तो हमें कोई वोल्टेज नहीं मिलेगा। अभी यहाँ हमें कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा है तो हम यहाँ पर, अ, जीरो समझ लेते हैं। यहाँ पर जीरो वोल्ट है। अब ये स्विच को मैं इस साइड करता हूँ तो हमें मिल रहा है माइनस वन पॉइंट सिक्स। तो ये हमारा वोल्टेज जैसे one minus one volt minus two volt, तो इसके बीच में वन पॉइंट फाइव ये यहाँ पर बीच में आएगा। तो हमारा जो स्विच ऑन करते ही ये वोल्टेज तुरंत हमारा यहाँ पर आ गया माइनस वन पॉइंट सिक्स के करीब। अब ये स्विच मैं एक सेकेंड तक ऑन रखता हूँ तो ये हमारा टाइम यहाँ पर 1.6 वोल्टेज आ गया। उसके बाद टाइम के हिसाब से ये वोल्टेज, ये मतलब हमारा वोल्टेज रह रहा है एक सेकेंड तक। ये एक सेकेंड तक वोल्टेज रहने के बाद में अगर मैं स्विच को उसी वक्त अगर एक सेकेंड से आगे रखूँगा तो ये वोल्टेज आगे की ओर बढ़ते जाएगा, दो सेकेंड तीन सेकेंड जहाँ तक है। लेकिन मैंने एक सेकेंड तक ही रखा और स्विच को तुरंत दूसरी ओर शिफ्ट किया। तो जैसे ही इस ओर शिफ्ट किया तो सबसे पहले ये ऑफ होगा, तो यानी कि ये जीरो पे आएगा। और जीरो के बाद कुछ स्विच को शिफ्टिंग करने में कुछ थोड़ा सा टाइम लगा होगा मिली सेकेंड में, तो इस वजह से ये थोड़ा सा आगे जाने का, जो मिली सेकेंड का जो टाइम है हम थोड़ा सा आगे जीरो वोल्ट रहेगा। फिर उसके बाद में पॉजिटिव 1.5 वोल्ट आया, तो ये 1.5 वोल्ट 1 और 2 के बीच का ये हमने यहाँ किया, तो ये 1.5 वोल्ट के करीब यहाँ पर जाएगा, यानी कि ऑन हो गया हमारा। ये जो है हमारा ये वोल्टेज 1.5 पे पहुंच गया, लेकिन हमने इसको एक सेकेंड तक ऑन रखा है। तो ये वोल्टेज, ये एक सेकेंड तक वोल्टेज है, क्योंकि हमारा तीन यहाँ पर है, ये एक सेकेंड का डिस्टेंस यहाँ है, तो इसीलिए हमने एक सेकेंड तक ऑन रखा और फिर हमने स्विच को इस पोजीशन पे शिफ्ट किया। तो फिर ये तुरंत पॉजिटिव वाला ऑफ हुआ। थोड़ी देर ऑफ रहने के बाद शिफ्ट, स्विच को शिफ्टिंग करने में जो समय लगा उसके हिसाब से थोड़ा ये टाइम आगे जाएगा और ये वोल्टेज हमारा माइनस साइड आ गया, तो ये हमारा ग्राफ इधर आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए हमको एक ग्राफ मिला, स्क्वायर वेव टाइप मिला।
अब ये स्क्वायर वेव इसलिए मिला क्योंकि हमारा स्विच तुरंत ऑन हो रहा है, यहाँ पर वोल्टेज जो है स्विच ऑन करते ही फुल वोल्टेज आ जा रहा है, इसीलिए इस टाइप का ग्राफ हमको मिल रहा है। तो यानी कि स्क्वायर वेव का मतलब यही है कि वोल्टेज सडनली आ जाता है। साइन वेव में वोल्टेज सडनली नहीं आता, वो धीरे धीरे बढ़ते हुए आता है। तो आपने देखा होगा साइन वेव में जनरेटर में, क्योंकि स्टार्टिंग में कम मैग्नेटिक लाइंस कट हो रही थी, इसीलिए धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ रहा था। और जहाँ सबसे ज़्यादा वोल्टेज, सबसे ज़्यादा लाइन जहाँ कट हुई वहाँ पर सबसे ज़्यादा वोल्टेज आया, यानी कि ऊपर की ओर कर्व ऐसा गया। लेकिन स्क्वायर वेव में स्विचिंग है ये, यानी कि स्विच ऑन करते ही वोल्टेज आया, कुछ देर तक वोल्टेज हमने एक सेकंड तक वोल्टेज रखा, स्विच शिफ्ट किया तो तुरंत वोल्टेज जीरो हो गया और दूसरे साइड में पॉजिटिव साइड में वोल्टेज आया। ये थोड़ा ये इसलिए यहाँ पर आगे की ओर टाइम इसलिए गया हुआ है क्योंकि स्विच की पोजीशन चेंज करने में कुछ समय लगता है, मिली सेकेंड। तो इस वजह से ये स्क्वायर वेव में ये जो छोटा सा थोड़ी देर तक जीरो वोल्ट ये रहा, ये शो कर रहा है ये छोटी सी लाइन कि कुछ समय तक, कुछ मिली सेकेंड तक जीरो वोल्ट रहा, फिर तुरंत पॉजिटिव वोल्ट, जैसे स्विच का पॉइंट मेक हुआ तुरंत पॉजिटिव वोल्ट एक साथ आ गया और फिर एक सेकंड तक वैसे ही रहा, फिर ये जीरो वोल्ट पे आ गया, स्विच की पोजीशन चेंज हुई और ये माइनस साइड आ गया। हम ऐसा स्विच ऑन ऑफ करते जाएंगे तो ऐसा ऐसा ये बनता चला जाएगा। तो ये एक सेकंड का यहाँ से यहाँ तक चेंज होने में एक सेकंड लगा, यहाँ से फिर यहाँ तक चेंज होने में एक सेकंड लगा। तो ये हमारा जो हो गया एक दो, दो सेकंड में हमारा एक साइकिल कंप्लीट हो रहा है। यहाँ से यहाँ तक हमारा टाइम लग रहा है दो सेकंड। तो यानी कि दो सेकंड में एक साइकिल हो रहा है, तो हमारा जो फ्रीक्वेंसी होता है एक सेकंड में जितने साइकिल होते हैं वही फ्रीक्वेंसी होता है। तो दो सेकंड में एक साइकिल हो रहा है, यानी कि एक सेकंड में हाफ साइकिल हो रहा है। तो यानी कि ये फ्रीक्वेंसी हो गई जीरो पॉइंट फाइव हर्ट्स। दोस्तों अब देखते हैं ये स्क्वायर वेव का यूज़ कहाँ कहाँ एप्लीकेशंस होता है। तो देखिए ये होता है इन्वर्टर्स में, जो चीप क्वालिटी के इन्वर्टर्स होते हैं उनमें स्क्वायर वेव टाइप के इन्वर्टर्स होते हैं। फिर होता है डीसी टू डीसी कन्वर्टर में, जो हम डीसी टू डीसी कन्वर्टर्स बनाते हैं एम्पलीफायर्स के लिए, उसमें यूज़ होता है इसी टाइप का स्विचिंग। फिर एक होता है क्लास डी एम्पलीफायर में, क्लास डी एम्पलीफायर में इसी टाइप का स्विचिंग होता है। हमने जो स्विच ऑन ऑफ किया सेम ऐसा ही उसमें स्विचिंग होता है, लेकिन उसमें सिग्नल के हिसाब से इसका टाइमिंग कम ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर देखिए ये जो यहाँ से यहाँ तक का एक ये जो हाफ पल्स है, इसको कहते हैं पल्स। तो पल्स का ये जो चौड़ाई है, यानी कि जो टाइम है, कितनी देर तक ऑन रहता है, तो इसको बोलते हैं विड्थ।
तो पल्स विथ और ये मॉड्यूलेशन पी डब्ल्यू एम आपने सुना होगा P W M pulse width modulation. तो ये जो पल्स की चौड़ाई है, यानी कि टाइमिंग जो है, कितनी देर तक ऑन रखना है और कितनी कब ऑफ करना है, तो ये जो विड्थ है इसको कम ज़्यादा करके ही क्लास डी एम्पलीफायर डिज़ाइन होते हैं। यानी कि जो sine wave class D amplifier में इनपुट में जो साइन वेव दिया जाता है, तो साइन वेव के अलग-अलग वोल्टेज होते हैं अलग-अलग स्टेप में, तो किस पोजीशन पे कितना वोल्टेज है उसके हिसाब से ये पल्स को कम या ज़्यादा किया जाता है। इसके लिए एक क्लास डी एम्पलीफायर में एक स्पेशल आईसी होती है जो इस, इसके हिसाब से उसको मिलने वाले साइन वेव इनपुट सिग्नल के हिसाब से ये स्विचिंग करती है इसी टाइप के पल्स को, जो विड्थ है इसका चौड़ाई है, यानी कि टाइमिंग जो है कम ज़्यादा वो इसी सिग्नल के हिसाब से करती है वो आईसी, तो जिससे कि ये सारा काम स्विचिंग टाइप का ही हो जाता है, ऑन ऑफ स्विचिंग का। तो डीसी टू डीसी कन्वर्टर में भी सेम ऐसा ही है, उसमें एक आईसी होती है, आपने देखा होगा डीसी कन्वर्टर में एक आईसी होती है S G three five two five, S G three five two five I C आपने वो डीसी कन्वर्टर में देखा होगा। उसमें दो आउटपुट निकलते हैं और वो जाते हैं मॉसफेट में, मॉसफेट के गेट में जाते हैं, इस टाइप का मॉसफेट होता है। तो उसमें पहले तो ये ऑन होगा, ये ऑफ रहेगा उस समय, यानी कि जैसे ये ऑन हुआ ये ऑफ रहेगा, लेकिन ये ऑफ होगा जैसे ही वैसे ही ये ऑन हो जाएगा, यानी कि एक के बाद एक ऑन ऑफ होते रहेंगे। लेकिन इनके ऑन ऑफ होने की स्पीड होती है लगभग 400 किलो हर्ट्स, थोड़ी कम या ज़्यादा हो सकती है। यानी कि 400 किलो हर्ट्स मैं कहूँ तो उसे अगर नंबर्स में कहूँ तो 4 लाख होता है, 4 लाख बार ये ऑन ऑफ होता है। इस आईसी के थ्रू उस मॉसफेट को एक सेकंड में 4 लाख बार ऑन ऑफ कराया जाता है, जिससे इसका आउटपुट जाता है एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में। तो इसका स्विचिंग स्पीड देखिए बहुत ज़्यादा है, 4 लाख यानी कि 400 किलो हर्ट्स। ठीक उसी तरीके से नॉर्मल जो इन्वर्टर्स होते हैं चीप क्वालिटी के, आपने देखा होगा, तो उसमें भी आईसी इसी टाइप की होती है, मॉसफेट इसी टाइप का होता है, लेकिन उसका फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्स होता है, यानी कि 50 बार इसे ऑन ऑफ होना है और 50 बार इसको ऑन ऑफ होना है, तो यानी कि तब जाके हमें आउटपुट में 50 हर्ट्स की फ्रीक्वेंसी मिल जाती है। लेकिन वो स्क्वायर वेव में मिलती है, जिससे कि क्या होता है कि जो हमारे कॉइल वाले इक्विपमेंट है, जैसे सीलिंग फैन, टेबल फैन, जो भी एयर कूलर, इस टाइप के जो इक्विपमेंट होते हैं उनको स्क्वायर वेव से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, वो सही तरीके से काम नहीं कर पाते। उनके लिए चाहिए होता है प्योर साइन वेव। तो साइन वेव मिलने से वो इक्विपमेंट बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। अगर उन्हीं इक्विपमेंट को स्क्वायर वेव दिया जाए तो वो हीट होते हैं, ज़्यादा अच्छी तरीके से इफिशियंसी से काम नहीं कर पाते। तो इसीलिए ऐसा रिकमेंड किया जाता है कि साइन वेव इन्वर्टर अच्छा होता है। और जो मेडिकल इक्विपमेंट होते हैं, जैसे कि हॉस्पिटल्स में जो बहुत सारे मशीनरीज लगी होती हैं, उनको तो साइन वेव बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है, उनको तो स्क्वायर वेव टाइप का बिल्कुल ही नहीं चाहिए होता, वो काम ही नहीं करते हैं। तो मेडिकल इक्विपमेंट के लिए स्पेशल इन्वर्टर्स आते हैं और ज़्यादातर हॉस्पिटल्स में जनरेटर रखे जाते हैं ताकि वहाँ लगे हुए सभी इक्विपमेंट्स को प्योर साइन वेव मिलता रहे। नॉर्मल स्क्वायर वेव वाले इन्वर्टर लगाने से वो सारे इक्विपमेंट ख़राब होते हैं। दोस्तों, वेव फॉर्म के ऊपर का ये वीडियो हो सकता है आपको बोरिंग लगा हो, लेकिन वेव फॉर्म के बारे में बेसिक जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है और आने वाले समय में बहुत ही हाई क्वालिटी के मॉडर्न टेक्निक वाले इक्विपमेंट्स आने वाले हैं, जो कि वेव फॉर्म के समझे बिना उनको रिपेयर कर पाना या उनको समझ पाना बड़ा ही मुश्किल होगा। तो मेरी एक छोटी सी कोशिश थी, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.